तो आज हम बनाएंगे गाजर वाला लच्छेदार पराठा हेलो और वेल्कम गाइस तो मैं मॉम्स यूटिव चानल स्वादवी संगेटा आज मेरी ममा की तब तोई खराब है तो मैंने सोचा मैं आज कोई रेसिपी बना के ममा की हेल्प कर देती हूं और जैसा कि आप देख सकते हैं कि किते ही सुन्दर और अच्छे लच्छे बने हैं इसके तो जादा टाइम ना वेस्ट करते हैं चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं इसे बनाने की रेसिपी तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इगाचर धोएंगे और उसे छोटी छोटी पीसिस में कट कर लेंगे फिर इसे हम mixa grinder में डालेंगे और इसका paste बना लेंगे तो पेस्ट बनाने के बाद हम आटा लेंगे, आटा के अंदर हम इस पेस्ट को डाल देंगे, और इसके बाद हम थोड़ा सा नमक लेंगे, और इसके उपर नमक डाल देंगे, इसके बाद हम थोड़ा सा अजवाइन मंगरेल लेंगे, और अजवाइन मंगरेल भी इसके उपर चिटक देंगे, इसके बाद हम थोड़ा सा घी लेंगे और घी भी डाल देंगे, इसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मिक्स करने के बाद इसका डो बना लेंगे, डो बनाते वक्त हम अगर पानी की ज़रूत पड़ेगी, तो मिक्सर ग्राइंडर के अंदर जो गाजर पिसा हुआ था उसके अंदर ही पानी डालके उसको यूज कर लेंगे अच्छे से डो बनाके हम इसे 10 मिनट तक ढखके रख देंगे अब देखेए 10 मिनट हो गया है मैंने इसे उपन किया है और ये डो हमारा काफी सॉफ्ट हो गया होगा इसे वापस से हम थोड़ा सा नीड कर लेंगे नीड करने के बाद अच्छे से अब हम इसका चुट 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 गोला बनाएंगे और इसको हम बेलेंगे बेलना कैसे है गाईस बेलना बिलकुल वैसे ही है जैसे आपकी पॉकेट में सिग्रेट पकड़े जाने पर आपकी जैसा आप देख सकते हैं हमारे आटे का जो कलर है वो ब्रिक रड कलर पे आया है तो यह देखने में तो सुंदर है ही और खाने में तो क्या ही वताओं और साथी साथ इसमें गाचल डला हुआ है तो यह थोड़ा है तो अब हम क्या करेंगे इसके ऊपर थोड़ा सा घी लेने के बाद इसके पर मैंने कसूरी मेथी डाल दिया है और थोड़ा सा चिली क्लिक्स भी डाल दिया है अब आता है most important step अब आपको क्या करना है अब आपको इसे कट करना है कट कैसे करना है वेल जब घर पे आपका boyfriend पकड़ा जाता हो तो आपके पापा जैसे आपको और आतले पीसे में कट करने का सोचते है ना बिल्कुल वैसे ही I know तुरह डाक हो गया बिल्कुल आपकी लाइक के तरह चलिए अब देर ना करते वे इसे अब हम गोल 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 कर लेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं यहां पर इसको रोल करने के पाद अच्छे से इसे हम म अच्छा बहुत ही अच्छे से एक दुस्ते से अलग हो जाएगा यह देखिए अब मैंने बेल लिया है अब इसे बेलने के बाद हम इसे तवे पे डाल देंगे तवे पे हम इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाएंगे जाता देर नहीं पकाना है नहीं तो जल जाएगा देखे इस तरह से कलर आने तक हम इसे थोड़ा पकाएंगे, पकाने के बाद हमने पलट दिया है, पलटने के बाद अब हम इसके उपर थोड़ा सा घी लगा देंगे, घी लगाने के बाद हम इसे वापस से थोड़ा पलट के पकाएंगे और इसके उपर भी घी लगा देंगे जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने अलट पलट के दोनों तरफ से अच्छे से पका लिया है और ये हमारा लच्छी वाला पराठा रेडी हो गया है मैं एक और बना के दिखा दे रही हूं गाइस अब थोड़ी दिर ये एक तरफ पक जाए तो हमने इसे प Ain öffentlich से पलट के दूसरी तरफ भी पका लैए है पकाने के बाद इसके ओपर हम थोड़ा सा गी लगा देंगे घी लगाने के बाद हम इसे दूसरी तरफ से भी पलट के पका लेंगे अब देखिए थोड़ा ब्राउनिश कलर आ जाए तो हमें समझ आ जाएगा कि हमारा लच्छी वाला पराठा पग गया है बिल्कुल अची तरीके से दोनों तरफ से हमने अलट पिलट के पका लिया है अब देखिए कि तो सुन्दा ब्राउन कलर आ गया है अब चलिए चलते हैं दो मोस्ट अमेजिंग स्टेप जोकि है प्लेटिंग और इटिंग अड क्योंकि पेट में चूवे कूद्रे थे तो मैंने सोचा प्लेटिंग को छोड़ो और इटिंग पे पिकॉंसेंट्रेट करते हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं, कि हमारा लच्चेदार पराठा कितना ही अच्छा बना है, लच्चे बिल्कुल अलग हो रहे हैं, देखने में तो सुन्दर है ही, अब मैं इसे इंजॉई करूँगी मिर्ची वाले अचार के साथ, देख के ही मुमें पानी आ रहा है, तो लेस्ट ट्लच तैसी हैं, अचीव अचीद, वीडियो अकर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक चयार क delayed को लेइक बिल्कुल भी मद भूलिएगा, this tastes so amazing this is 10 on 10 अब भी से जरूर राइके शे बताएं कि कमेंट्स में कि कैसा लगा